दोस्तों, yes bank की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज फिर से बहुत बड़ी गिरावट हुई है, लगभग चार परसेंट की गिरावट है। अब ये जो बड़ी गिरावट हो रही है इसके पीछे है रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से पैनिक सेलिंग, और इसका सबूत आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा किस तरह से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे जम के बिकवाली कर रहे हैं और अपना लॉस बुक भी कर रहे हैं, और आप समझ सकते हो कि बड़े फंड हाउस इस मौके का फायदा उठा रहे हैं। तो यहाँ पे जो बड़ी अपडेट है उसको अच्छे से समझेंगे और क्या इस समय इस गिरावट का फ़ायदा उठा के आपको भी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या yes bank आने वाले समय में एक ज़बरदस्त रिटर्न आपको दे सकता है। सबसे जो बड़ी बात है कि yes bank का स्टॉक इस समय अंडर वैल्यू है और आप ये समझ ही सकते हो कि इस समय प्राइस जो है वो काफ़ी नीचे है, 400 के आसपास स्टॉक था 2018 के पहले, और जिस तरह से yes bank ने पिछले 2-3 सालों में अपने कारोबार को तेज़ी से आगे बढ़ाया, अपने एनपीए को पूरा नीचे लाया, तो ये तो समझ ही सकते हो इसकी प्राइस आज प्राइवेट सेक्टर की दूसरी बैंकों के मुकाबले तो काफ़ी कम है। तो क्या ये आने वाले समय 3 डिजिट में जा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत हुई 26.85 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई क्योंकि कल की क्लोजिंग 26.60 के आसपास थी। इंट्राडे में 27.10 का हाई भी बना, लेकिन ऊपर के लेवल से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो गई। लगातार गिरावट का माहौल बना और इसने इंट्राडे में 25.40 का लो बनाया और क्लोजिंग बिल्कुल नीचे की तरफ ही रही है 25.55 पर, जहाँ पे 3.95% की हमें गिरावट देखने को मिली, यानी लगभग 4% के आसपास की गिरावट। अब आपको ये पता होगा कि yes bank के स्टॉक ने बहुत समय तक एक ही प्राइस के आसपास ट्रेड किया है, बहुत लंबा पीरियड था, उस पीरियड को इसने पार किया है। आप देख सकते हो फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास स्टॉक था 14 अगस्त 2020 को, और ये जो पीरियड है ये बहुत लंबा चला। आप ये देख ही सकते हो 26 मई 2023 तक भी स्टॉक 15 के आसपास ही था। तो कम से कम 3 साल का बड़ा पीरियड स्टॉक 15 के आसपास ही था। बीच में अप डाउन जरूर रही, लेकिन ओवरऑल 15 के आसपास ही था। ये काफ़ी समय के बाद 20 को इसने क्रॉस किया है, 30 तक गया स्टॉक है। अब यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर जिस तरह से अंधाधुंध बिकवाली शुरू कर चुके हैं, स्टॉक नीचे आए, लेकिन बड़े फंड हाउस जिस तरह से इस लेवल पे खरीदारी कर रहे हैं, यह एक लंबी रेस के लिए तैयार हो रहा है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 14 फरवरी को स्टॉक 28.70 के आसपास था, जहाँ पे 3.1% की तेजी बनी। 15 फरवरी को अगर देखें तो स्टॉक 29 के आसपास आया, जहाँ पे 1% की फिर से तेजी बनी। लेकिन 16 फरवरी को स्टॉक के अंदर गिरावट शुरू हुई, 28.40 के आसपास आया, जहाँ पे 2.1% की गिरावट हुई। 19 फरवरी को देखें तो स्टॉक 27.10 के आसपास आया, जहाँ पे देख सकते हो कि 4.6% की बड़ी गिरावट हुई। और 20 फरवरी को यानी कल 26.60 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 1.8% की गिरावट हुई। यानी पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशन से गिरावट शुरू हो चुकी है। अब आप ये देख ही सकते हो कि बहुत ज़बरदस्त इसने गिरावट की तरफ से स्टॉक में लोगों को लगातार नुकसान में डाल दिया है। काफ़ी लोग जो ऊपर के लेवल में खरीदारी कर चुके हैं वो नुकसान में आ चुके हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो कि इसके वॉल्यूम में आज ज़बरदस्त वृद्धि हुई है। पिछले एक महीने पहले इसका 62 करोड़ का वॉल्यूम था, 18 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। वन वीक पहले 43 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 23 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। और आप देख सकते हो कि कल इसका 42 करोड़ का वॉल्यूम था, 14 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी, लेकिन आज 52 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ। यानी पिछले कई दिनों के बाद ज़बरदस्त वॉल्यूम में आज का काम हुआ है। तो स्टॉक यहाँ पे वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है, काफ़ी बड़े वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। यहाँ पे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। yes bank ने इन्वेस्टर ग्रुप मीटिंग रखी है आज। आप देख सकते हो ये फिजिकल मीटिंग है, जो इसकी लोकेशन मुंबई है। मुंबई में ये मीटिंग होगी और इन्वेस्टर के साथ में सामने फिजिकल रूप से ही ये मीटिंग की जाएगी, सारे इन्वेस्टर के साथ में बातचीत की जाएगी और कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं, जिसमें आप देख रहे हैं एनालिस्ट और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इस मीटिंग का हिस्सा बनेंगे। और आने वाले इसमें yes bank अपनी रणनीति को लेकर किस तरह से आगे बढ़ेगा वो सारी बातें यहाँ पे शेयर की जाएगी। यानी yes bank आने वाले इसमें अपने बिजनेस को लेकर बहुत ज़्यादा संजीदा, किस तरह से बिजनेस को लेकर आगे बढ़ना है, अपनी सारी जो पुरानी कमियां उनको दूर करके नए सिरे से किस तरह से काम को लेकर आगे बढ़ना है, वो मैनेजमेंट कोशिश कर रहा है और इसी को लेकर ये मीटिंग रखी गई है आज। अब yes bank की परफॉर्मेंस देखें तो लगातार स्टॉक दौड़ते हुए देखें 9 फरवरी 2024 को 52 वीक के हाई पर पहुंचा था, 32.81 पर पहुंच गया था। और उसके बाद में देखें तो पिछले आठ कारोबारी जो सत्र बने जो उसमें उसमें 22 परसेंट गिर चुका है। और देख सकते हो कि इस गिरावट के बावजूद भी देखें तो ईयर टू डेट के हिसाब से अभी भी 20 परसेंट ऊपर है स्टॉक, यानी अपने तीन महीनों के से 30 परसेंट ऊपर दिखाई दे रहा है। तो yes bank के शेयरों में जो ये गिरावट का माहौल बना, इसके पीछे एक बड़ी डील है। और देख सकते हो कि yes bank ने पंद्रह फरवरी को बताया कि ग्लोबल निवेश फर्म कार्लाइल ग्रुप ने ओपन मार्केट के जरिए yes bank में 1.3 परसेंट की स्टेक बेची है 1057 करोड़ में। और अमेरिकन ये जो फर्म है कार्लाइल ग्रुप, उसकी जो सब्सिडीज कंपनी है सी ए बास्क इन्वेस्टमेंट, उन्होंने उनचालीस करोड़ शेयर बेचे ओपन मार्केट में। और ये जो हिस्सेदारी बड़ी बेची है, जिससे एक माहौल निगेटिव बना, गिरावट का माहौल बनने लगा। फिलहाल जो उनकी हिस्सेदारी है वो 5.08 परसेंट के आसपास आ गई है, जो पहले 6.43 परसेंट थी। लेकिन दूसरी तरफ जो सबसे बड़ी गौर करने वाली बात है कि मॉर्गन स्टैनली ने इस लेवल पे खरीदारी कर ली है। जो Singapore based Morgan Stanley group है, जो बहुत बड़े मार्केट के निवेशक भी है और बहुत सारा उनके पास नॉलेज भी है, उन्होंने बड़ी डील के माध्यम से 830 करोड़ का निवेश किया yes bank में। उन्होंने करीब 30 करोड़ शेयर खरीदे। तो उन्होंने जो ये खरीदारी की है वो इक्विटी 1.06 परसेंट टोटल इक्विटी का, और ये 27.10 की प्राइस है उन्होंने शेयर खरीदे। तो ये गौर करने वाली बात है कि अगर मॉर्गन स्टैनली जैसे मार्केट के जितने बड़े जानकार अगर सत्ताईस रुपये में yes bank के शेयर खरीद रहे तो आप समझ सकते हो कि स्टॉक इस लेवल पे मजबूत है और आपको डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि उनके पास पूरी एक रिसर्च टीम होती है, वो अच्छे से रिसर्च करके ही किसी स्टॉक में दाव लगाते हैं। तो ये बात आपको क्लियरली समझ लेनी चाहिए और बिना डरे इसमें निवेश को बनाए रखना चाहिए, न कि पैनिक होकर रिटेल इन्वेस्टर इस तरह से बिकवाली करे जो आप भी इसमें हिस्सेदार नहीं बनना चाहिए। अब देखिए एल के पी सिक्योरिटीज़ के जो मार्केट एक्सपर्ट है कुणाल शाह, उनका कहना है कि यहाँ पे स्टॉक के लिए जो 27 का एक सपोर्ट है, इस सपोर्ट के ऊपर अगर स्टॉक बना रहेगा तो आने वाले समय 35 और फिर 38 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो कुल मिला के देख सकते हो इस समय स्टॉक जो है वो 27 के सपोर्ट को तो तोड़ चुका है और इसके पीछे वजह है रिटेल इन्वेस्टर की जम के बिकवाली और इस वजह से स्टॉक नीचे आया, लेकिन जल्दी यहाँ पे एक शानदार तेजी की संभावना फिर बनेगी। सबसे जो बड़ी बात है कि बैंक ने अपने एनपीए को ज़बरदस्त कम किया है। आप देख रहे हो कंपनी का जो एनपीए है वो इस समय जो ग्रॉस परफॉर्मिंग एनपीए यानी जीएनपीए है वो टू परसेंट के आसपास है और जो बैंक का जो नेट एनपीए है वो पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास आ गया, यानी वन परसेंट से भी नीचे आ गया है। इससे आप समझ सकते हो कि बैंक की सेहत सुधर चुकी है। और आज जो बड़ी डील हुई है उस डील से आपको समझ में आ जाएगा कि वाकई में रिटेल इन्वेस्टर ने यहाँ पे बिकवाली करके अपना लॉस बुक किया है। तो सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर twenty six point six zero की प्राइस से twenty three lakh seventy three thousand share की ज़बरदस्त खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर छियालीस मिनट पर twenty six point four zero की प्राइस से twenty three lakh sixty three thousand share की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद दस बजकर अट्ठाईस मिनट पर ट्वेंटी सिक्स की प्राइस से thirty nine lakh seventy seven thousand share की एक ज़बरदस्त खरीदारी हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर चौदह मिनट पर twenty six point one zero की प्राइस से thirty three lakh fifty six thousand share की एक बिकवाली हुई। उसके बाद दो बजे twenty five point seven five की प्राइस से twenty three lakh sixty thousand share की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो फिर दो बजकर इक्यावन मिनट पर twenty five point one five five की प्राइस से twenty four lakh ten thousand share की एक बड़ी बिकवाली और हुई। तो उसके बाद तीन बजकर पाँच मिनट पर twenty five point five five की प्राइस से forty two lakh fifteen thousand share की बम्पर खरीदारी हुई। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि बड़े फंड हाउस ने जम के खरीदारी की है। अब इतनी जो बड़ी गिरावट है उसके बावजूद देखें तो जो सारी की सारी जो डील है वो खरीदारी की है, जो बिकवाली की डील है वो मात्र दो है। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे जो आज गिरावट हुई उसके पीछे जो जिम्मेदारी है वो रिटेल इन्वेस्टर के है, उन्होंने यहाँ पे जम के बिकवाली की है, अपने शेयर बेचे, प्रॉफिट बुक किया हो तो अच्छी बात है, लेकिन लॉस बुक किया हो तो ये बहुत बड़ा उनके तरफ से एक मिस्टेक हुई है, क्योंकि आज बड़ी डील जो है वो सारी की सारी खरीदारी की तरफ इशारा करी है, जो स्टॉक फिर से एक बाउंस बैक दे सकता है। आने वाले समय इसमें एक फिर शानदार तेजी की संभावना बन सकती है और इसीलिए आपको इसमें बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, बल्कि yes bank का जो कामकाज है फंडामेंटली मजबूत हो चुका है और आने वाले इसमें इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है। अब एक बार हम इसके पिवोट लेवल के माध्यम से समझ सकते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट दे तो 25 का पहला सपोर्ट है जिसके आसपास स्टॉक है।
ये सपोर्ट टूटा तो स्टॉक आने वाले समय आपको 23 तक जाता हुआ दिखाई देगा और 23 का सपोर्ट भी अगर टूट जाता है तो फिर स्टॉक सीधा आपको 20 तक जाता हुआ दिखाई देगा। तो तीसरा सपोर्ट 20 का है, ये एक बड़ा मजबूत सपोर्ट है। 20 टूट गया तो बड़ी गिरावट हो सकती है, वरना उसके ऊपर एक बड़े बाउंस बैक की संभावना है। यानी 20 जब तक है तब तक चिंता की बात नहीं है। पॉजिटिव माहौल बना तो 31 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो इसकी पुरानी हाई है, इसको तोड़ते ही 34 तक स्टॉक जाएगा, जो बिल्कुल एक फ्रेश हाई बनती हुई दिखाई देगी 52 वीक की। और एक बार 34 को क्रॉस कर लिया तो फिर आने वाले समय ये 37 तक चला जाएगा, यानी स्टॉक 40 के आसपास जाता हुआ दिखाई देगा। मुझे लग रहा है कि स्टॉक में खरीदारी का सही मौका है। काफ़ी समय के बाद गिरावट के बाद एक अच्छा फायदे के साथ आपको एक एंट्री पॉइंट अच्छा मिल रहा है 25 के आसपास। हो सकता है इसमें कल थोड़ी और गिरावट हो तो उस गिरावट का फ़ायदा उठा के अगर आप अब तक yes bank में खरीदारी नहीं की तो कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.